Hello friends, welcome back to this YouTube channel जिसका नाम है साइलेंट CiviL और मेरा नाम है विकास। तो फ्रेंड्स यहाँ पे TATA POWER की तरफ से वैकेंसी निकल के आ रहा है, जिसके लिए ऑल ओवर इंडिया से हर कोई अप्लाई कर सकता है। अगर आप बी बीटेक कर रखे हो या फिर अगर आप डिप्लोमा कर रखे हो then आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर पाएंगे। और हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे ब्रांच, यहाँ पे लगभग हर एक इंजीनियरिंग ब्रांच को एलिजिबल किया जा रहा है। और आपको यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है, यहाँ पे क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है, इन सब चीज़ों के ऊपर डिटेल्स में बात करने के लिए इस वीडियो को मैं बना रहा हूँ। वीडियो को एंड तक देखना ताकि आपको इस recruitment के बारे में सब कुछ अच्छे से समझ में आ जाए। So let's start this video. तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं अभी TCS यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विस के तरफ से जो डिजिटल लर्निंग का प्लेटफॉर्म यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है, मैं अभी एक्चुअली वहाँ पे हूँ। ओके, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आप पहुँचना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बार चेक करना, वहाँ पे मैं इसका लिंक दे रखा हूँ, वहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट यहाँ पे पहुँच जाएंगे। यहाँ पे पहुँचने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली जॉब्स इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जॉब्स के ऊपर क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, डायरेक्ट यहाँ पे आप क्या करना है, एक बार सर्च, ओके, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। सर्च के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ऑल अवेलेबल जॉब्स, ओके, तो आपके लिए यहाँ पे जितना सारा करंटली जॉब्स ओपन हुआ है वो सब आपको यहाँ पे शो करने लगेगा। ओके, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अभी जो रिसेंटली जॉब्स ओपन हुआ है, ओके, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग, ओके, लेकिन यहाँ पे इसका जो लास्ट डेट है वो एट्थ अप्रैल 2022 यानी कि कल है। ओके, अभी मैं सात अप्रैल को वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन इसका लास्ट डेट कल है। बट अभी जो रिसेंटली जॉब निकाला गया है अभी हमें उसको फाइंड करना है, तो कैसे करेंगे, यहाँ पे देखिए ऑल जॉब्स, तो यहाँ पे नीचे रिसेंटली पोस्टेड इसके ऊपर हमें अभी क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ग्राफिक डिजाइनर का जॉब निकाला गया है, अर्जेंट हायरिंग एमबीसी, ओके, तो यहाँ पे जीटी यानी कि ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग जिसका लास्ट डेट अभी 30 अप्रैल 2022 रखा गया है। और यहाँ पे देखिए डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग जिसका लास्ट डेट यहाँ पे 30 अप्रैल 2022 रखा गया है। तो यहाँ पे एक्चुअली मैं इन दो पोस्ट के ऊपर बात कर रहा था कि अगर आप बी बीटेक कर रखे हो या फिर डिप्लोमा कर रखे हो किसी भी ब्रांच से, then आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे। ओके, तो यहाँ पे मैं पहले आपको थोड़ा सा डिप्लोमा वालों के ऊपर बात करूंगा, उसके बाद हम यहाँ पे जीईटी यानी कि ग्रेजुएट इंजीनियर वालों के लिए बात करेंगे। ओके, तो यहाँ पे देखिए डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग, इसके ऊपर मैं अभी सिंपली क्लिक कर देता हूँ। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए diploma engineer trainee computer science IT, okay, तो यहाँ पे देखिए कंपनी क्या है, टाटा पावर कंपनी लिमिटेड। तो यहाँ पे आपका जो कंपनी है TATA POWER के तरफ से इस recruitment को निकाला गया है। यहाँ पे देखिए इंडस्ट्री आपका पावर इंडस्ट्री रहने वाला है, एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड, ओके, तो यहाँ पे आपको जीरो इयर्स यानी कि बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। अगर आप freshers कैंडिडेट्स हो then आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, समझ गए। और यहाँ पे आपका सैलरी देखिए एनुअली आपको दो लाख अस्सी हज़ार से ज़्यादा आपको यहाँ पे सैलरी देखने को मिल रहा है, यानी कि आपका मंथली यहाँ पे कितना मिल रहा है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड समथिंग आपको यहाँ पे मिलने वाला है। ओके, और उसके साथ आपको यहाँ पे बहुत सारा अलाउंस भी प्रोवाइड किया जाएगा, टाटा का जॉब है। ओके, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जॉब समरी, तो यहाँ पे आपका जॉब किस टाइप का रहने वाला है, ओके, आ, कौन सा डिपार्टमेंट में आपको काम करना पड़ेगा, ओके, इन सब चीज़ों को आपको यहाँ पे डिस्क्राइब करके दिया गया है। आप अगर चाहोगे तो इसको पढ़ सकते हो। ओके, और यहाँ पे नीचे अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपके पास क्या स्किल्स होना चाहिए, यहाँ पे देखिए Active listening, complex problem solving, computer and electro electronics, critical thinking. Okay, तो ये थोड़ा सा आप खुद से देख लीजिए। ओके, और यहाँ पे देखिए बेसिक क्वालिफिकेशन में आपको क्या मांगा गया है, एनी डिप्लोमा, यानी कि अगर आप किसी भी फील्ड में डिप्लोमा कर रखे हो then आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर पाएंगे, समझ गए। तो यहाँ पे देखिए प्रीफर्ड क्वालिफिकेशन, तो यहाँ कौन सा क्वालिफिकेशन को यहाँ पे प्रीफर किया गया है। यहाँ पे देखिए key skills required include the following: proficient domain technical skill, problem solving, attention to detail, uh, creativity, quality orientation, project management. Okay, तो देख लेना। ओके, तो यहाँ पे अगर इन सब चीज़ों में अगर आप थोड़ा सा गुड हो, थोड़ा सा अच्छा हो, then आपको यहाँ पे थोड़ा सा प्रेफरेंस मिलने वाला है। ओके, और यहाँ पे देखिए जर्नी, तो यहाँ पे एप्लीकेशन डेट आपका कब से स्टार्ट हो रहा है, सात अप्रैल दो हज़ार बाईस, यानी कि आज से स्टार्ट हो रहा है और तीस अप्रैल दो हज़ार बाईस तक चलने वाला है। इसके अंदर आपको यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। ओके, और यहाँ पे देखिए बेनिफिट्स में यहाँ पे एन ए लिखा गया है, यानी कि आपको यहाँ पे कुछ भी बेनिफिट्स नहीं मिलने वाला है, क्योंकि आपको यहाँ पे आज ए ट्रेनी रखा जा रहा है, डिप्लोमा ट्रेनिंग के हिसाब से आपको यहाँ पे पोस्टिंग दिया जा रहा है। ओके, तो जब आपका ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पे अच्छा खासा अलाउंस और आपका सैलरी भी बढ़ा दिया जाएगा, समझ गए, आपका पोजीशन में भी रखा जाएगा। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो फुल टाइम आपका यहाँ पे जॉब रहने वाला है, समझ गए। तो इस जॉब में अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, सिंपली अप्लाई नाउ इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको लॉगिन करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पे आप सिंपली क्या करना, अगर आपके पास लॉगिन का क्रेडेंशियल है, यानी कि अगर आप पहले से यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर चुके हो, आपके पास इसका आईडी पासवर्ड है, तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड देकर यहाँ पे लॉगिन के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पे इस recruitment के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर आप पहली बार यहाँ पे अप्लाई कर रहे हो तो आपको सिंपली क्या करना है, क्रिएट अकाउंट इसके ऊपर क्लिक करना है। देखिए मैं अभी इसके ऊपर क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद देखिए क्या होता है, यहाँ पे अभी लोडिंग हो रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, लोडिंग होने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस शो करने लगेगा। यहाँ पे देखिए क्रिएट अकाउंट, आपको अकाउंट क्रिएट करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए I am a learner, publisher, institution, corporate. Okay, तो आप क्या हो, तो आपको यहाँ पे सिंपली लर्नर सिलेक्ट कर लेना है। ओके, आप यहाँ पे स्टूडेंट हो, अप्लाई करना चाहते हो, ओके, तो आपको यहाँ पे सिंपली लर्नर इसको सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे फुल नेम डालना है, ईमेल आईडी डालना है, पासवर्ड डालना है, उसको कंफर्म कर लेना है। और यहाँ पे फोन नंबर डालकर यहाँ पे जो कैप्चा कोड शो कर रहा है उसको यहाँ पे पुट करके आपको यहाँ पे एक टिक मार्क लगाना है। By creating your account you accept TCS iON digital learning hub terms of use. Okay, तो यहाँ पे इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे इनका जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसको यहाँ पे अगर आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे एक टिक मार्क लगाना है और यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। क्रिएट अकाउंट इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा और उसका जो लॉगिन क्रेडेंशियल होगा, ओके, उसको लेकर आपको यहाँ पे साइन इन करना है और इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है। और इस पोस्ट के लिए अप्लाई जब करेंगे तो क्या बेसिक डिटेल्स के बारे में पूछा जा सकता है, यहाँ पे रिज्यूम अपलोड करने के लिए बोला जा सकता है। ओके, इन सब चीज़ों को कर देना, एकदम बेसिक चीज़ है। ओके, यानी कि आपको एड्रेस के बारे में भरना पड़ेगा, क्वालिफिकेशन डिटेल्स भरना पड़ेगा, आपके डिटेल्स यानी कि father's name, mother's name, ID proof का डिटेल्स कुछ आपको यहाँ पे भरना पड़ेगा। इन सब चीज़ों को भरने के बाद आपको यहाँ पे इनका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको सबमिट करके यहाँ पे अप्लाई कर देना है। समझ गए? डिप्लोमा वाले यहाँ पे कैसे अप्लाई करेंगे, इनके लिए क्या जॉब निकाला गया है उसके बारे में मैं आपको यहाँ पे बोल दिया है। तो अभी चलिए ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे देखिए ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग इलेक्ट्रिकल में यहाँ पे वैकेंसी निकल के आ रहा है। टाटा पावर कंपनी लिमिटेड की तरफ से ये वैकेंसी निकाला गया है। तो यहाँ पे देखिए कौन सा स्टेट में यानी कौन सा सिटी में आपको कितना वैकेंसी देखने को मिल रहा है वो आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है। यहाँ पे देखिए गुजरात में आपको 10 वैकेंसी देखने को मिल रहा है, कर्नाटक में आपको 10 वैकेंसी, उड़ीसा में 10, चेन्नई में यानी कि तमिलनाडु में आपको 10 वैकेंसी। ओके, तो यहाँ पे देखिए सिटी वाइज यानी कि स्टेट वाइज आपको यहाँ पे वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूट करके दिया गया है। तो टोटल यहाँ पे कितना वैकेंसी आ रहा है आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। टोटल आपको यहाँ पे 80 के आसपास आपको यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिल रहा है। ओके, तो यहाँ पे देखिए एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड, तो यहाँ पे आपको कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, इसी वजह से जीरो टू जीरो लिखा गया है। यहाँ पे आपका सैलरी 6 लाख पर एनम आपका सैलरी रहने वाला है। और यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिए जॉब समरी, तो यहाँ पे आपका किस टाइप का जॉब रहने वाला है, नेचर ऑफ ड्यूटी क्या रहने वाला है, कहाँ पे कौन सा डिपार्टमेंट में आपको काम करना पड़ेगा, इन सब चीज़ों को आपको यहाँ पे डिस्क्राइब करके दिया गया है। आप थोड़ा सा इसको खुद से पढ़ लीजिए। ओके, और उसके बाद यहाँ पे देखिए स्किल्स, आपके पास क्या स्किल्स होना चाहिए, एक्टिव लर्निंग, लिसनिंग, ओके, जो कि यहाँ पे सबके पास होगा। ओके, तो उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा अगर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिए बेसिक क्वालिफिकेशंस, तो यहाँ पे आपको क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, तो यहाँ पे देखिए अगर आप बी बीटेक कर रखे हो इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, देन आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर पाएंगे। समझ गए? तो यहाँ पे देखिए प्रिफर्ड क्वालिफिकेशंस, तो यहाँ पे कौन सा क्वालिफिकेशंस को यहाँ पे प्रीफर किया गया है, we are looking for candidates who are currently in the final year of B BTech electrical and would graduate in 2022। तो यहाँ पे क्लियरली बोला गया है कि अगर आप फाइनल ईयर में हो और आपका जो ग्रेजुएशन है उसको आप 2022 में पास करेंगे तो उसी टाइप का कैंडिडेट को हम यहाँ पे फाइंड कर रहे हैं। अगर आप इस क्राइटेरिया में आते हो, फाइनल ईयर स्टूडेंट हो, तो आपके लिए यहाँ पे एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी टाटा पावर की तरफ से निकाला गया है। जरूर आप यहाँ पे अप्लाई करना, ओके, और इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाना। ओके, और यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन डेट, तो यहाँ पे 2 अप्रैल 2022 से इसका अप्लाई करने का प्रक्रिया शुरू हो चुका है और 30 अप्रैल 2022 तक चलने वाला है। इसके अंदर आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। और यहाँ पे देखिए benefits, insurance and other benefits, okay, तो यहाँ पे देखिए आपको सैलरी जितना मिलेगा उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ बेनिफिट्स भी दिया जा रहा है, यानी कि इंश्योरेंस आपका होगा और यहाँ पे कुछ अदर बेनिफिट्स यानी कि आपको यहाँ पे कुछ अलाउंसेस भी मिलने वाला है। समझ गए? तो ये था यहाँ पे डीईटी यानी कि डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग के बारे में और जीईटी यानी कि ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग के बारे में जो टाटा पावर की तरफ से निकाला गया है। टाटा पावर एक लिमिटेड कंपनी है, टाटा का एक कंपनी है। ओके, तो यहाँ पे आप अगर आप इस क्राइटेरिया में आते हो तो आपको यहाँ पे डेफिनेटली जरूर अप्लाई करना है। और यहाँ पे देखिए जीईटी में भी आपको कैसे अप्लाई करना है, ऑब्वियसली यहाँ पे आपको अप्लाई ना हो इसके ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद का क्या प्रोसीजर है उसके बारे में मैं आपको थोड़ी देर पहले बोल रहा था। ओके, सो ये था इस वीडियो में। I hope कि आपके लिए ये वीडियो जरूर हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव रहा होगा।
अगर आपके लिए ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा है then video को जरूर लाइक करना और आपके दोस्त लोगों के साथ शेयर कर देना। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नया हो, नया मेरे चैनल को विजिट कर रहे हो, then channel को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को मैं यहीं पे खत्म करता हूँ। अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगा और एक नया जॉब अपडेट के साथ। चलिए फ्रेंड्स, thanks for watching.